Hello friends, welcome back to my channel. Friends, आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ कि आप अपने dark underarms को वाइटन कैसे कर सकते हैं। फ्रेंड्स, dark underarms को वाइटन बनाने के लिए बहुत सारे वीडियोस होते हैं, लेकिन आज मैं आपके साथ जो वीडियो शेयर कर रही हूँ उसके 2 से 3 बार के इस्तेमाल से ही आपके dark underarms बिल्कुल वाइटन एंड ब्राइटन हो जाएंगे। और ये रेमेडी dark underarms को वाइटन बनाने की सबसे बेस्ट रेमेडी है। तो चलिए इस रेमेडी को बनाना स्टार्ट करते हैं। इसके लिए सबसे पहले आपको एक बाउल में 1 चम्मच बेकिंग सोडा लेना है। फिर इसमें आपको 2 टेबलस्पून टमाटर का पल्प ऐड करना है और लास्ट में इसमें आपको 2 से 3 चम्मच कच्चा दूध को ऐड करना है और फिर इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। अब इस मिक्सचर को अपने dark underarms पर ऐसे अप्लाई कीजिए जैसे कि मैं अपने हाथ पर करके आपको दिखा रही हूँ। फ्रेंड्स, ये रेमेडी आपके dark underarms को वाइटन बनाने के लिए बहुत ही हेल्पफुल है। बस आप इस रेमेडी को वीक में 2 से 3 बार ज़रूर अप्लाई कीजिए। इससे आपके underarms की डार्कनेस कम्प्लीटली रिड्यूस हो जाएगी। इस तरह से इसे अप्लाई करके 10 से 15 मिनट तक ऐसे ही रहने दीजिए और फिर 10 से 15 मिनट के बाद जब ये कम्प्लीटली ड्राई हो जाए तो इस तरह से टमाटर लीजिए और अपने underarms पर 5 मिनट तक जेंटली रब कीजिए। इस तरह से रब करने से underarms के अंदर जितने भी डेड सेल्स होंगे वो पूरी तरह से क्लीन हो जाएंगे और साथ ही टमाटर आपके dark underarms को बहुत ही ज़्यादा लाइटन बना देगा। इस तरह से 5 मिनट तक रब करने के बाद स्किन को नॉर्मल पानी से वॉश कर लीजिए। तो फ्रेंड्स, आप इस रेमेडी को एक बार ट्राई कीजिए। इससे आपके underarms डीपली क्लीन होंगी और underarms की स्किन बहुत ही ज़्यादा वाइटन और ब्राइटन बन जाएगी। आप इसे ट्राई कीजिए और अपने एक्सपीरियंस मेरे साथ शेयर कीजिए। अगर आपको मेरी आज की वीडियो अच्छी लगे तो एक Like ज़रूर कीजिए और इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि और लोगों के भी काम आ सके। और अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। फ्रेंड्स, फिर मिलती हूँ आपसे एक नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए good bye and take care.